फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम इन दिनों बांगलादेशी एक्टर मॉडल स्टार अशरफ आलोम बगोरा की पिक से भरा हुआ है 100% लोग उसका, उसके रंगरूप और उसकी अपिरेंस का मजाक उडाते दिखते हैं असल में आलोम बोगरा का जनम पांगलादेश के बोगरा जिले के इकलिया गाउं में हुआ था माबाप इतने गरीब थे कि उन्होंने आलोम को 10 साल की उम्र में ही त्याग दिया मरने के लिए कमबक्त इतनी सक्त जान था कि मरा नहीं तब एक आदमी अब्दुर्रजाक ने उसे पाला गाउं के स्कूल में ही साथवी क्लास तक पढ़ाई करी चुनूनी था दिन रात बस एक ही दुनसवार थी की हीरो बना है दिन रात म्यूजिक एलबंस की सीडी देखता रहता था फिर दीरे दीरे उनी को बेशने भी लगा फिर अपने गाउं में ही उसने केबल टीवी का काम शुरू किया और फिर एक दिन अपने फोन से ही एक गाने पे वीडियो बनाई जिसमें उसने गाउं के लड़के लड़कियों को और खुद को शूट किया और फिर अपने गाउं के केबल टीवी पे ही दिखाना शुरू किया, शेश इतियास है, आज वो अपने देश का एक छोटा मोटा स्टार है, बगल के गाउं की एक लड़की सूमी अक्तर से उसकी शादी हुई, दो बच्चे भी हैं, आज आलों की 500 वीडियो एल्बम्स बाज स्मार्ट नहीं, क्या आलों के हीरो होने में कोई संदे है, क्या इस बात के लिए उसकी तारीफ नहीं होनी चाहिए कि गरीबी भुकमरी से त्याग दिये जाने के बावजूद भी, वो मरा नहीं, ना खुद मरा, ना सपनों को मरने दिया, जो सपना देखा, उसे जिया, हार नहीं मानी, मुँ में कोई सिल्वर स्पून ना था, ना सिख्षा थी, ना ट्रेनिंग थी, और ना कोई प्रमोटर था, फिर भी छा गया, उसे अपने काले रंग से कभी भी हींता नहीं हुई, उसने हमेशा खुद को एक हीरो ही माना, खुद को हीरो ही देखा,